Good evening everyone, so let's start a session, आज का session शुरुवात करते हैं और इस उमीद से स्टार्ट करते हैं कि जो भी आपको आज session दिया जा रहा है, educational session है, वो आप सब की personal growth, आप सब की business growth और आप सब की knowledge enhancement में, knowledge बढ़ाने में, आप सब का जो है वो फाइदा करें So, अगर हम proper अपना पूरा trainings को attend करते हैं, trainings को अच्छे से समझ पाते हैं, तो definitely उस system में हमें अपने business को भी grow करने में जो है वो benefit मिलता है, reason भी, क्योंकि इंसान जो चीज़ बेच रहा है, उसको उसकी शमता पता होनी चाहिए कि क्या values हैं, उसमें क्या benefit हैं और वो हमें क्यों क किसी को recommend करना है, सिर्फ समान देना ही नहीं है, क्योंकि अगर आप क्यारेस के साथ जुड़े हैं, तो सिर्फ समान देना ही किसी को जरूरी नहीं है, उसकी समझ, उसका इस्तमाल भी बताना आप लोगों की जिम्मेवारी बनती है, और एक अच्छे, आप क्योंकि एक अच् होगा, उनकी किसी भी problem के लिए, तो without wasting time हम session शुरुवात करते हैं, और let's start, so आज का हमारा बहुत अच्छा बहुत important topic है, जो की हमारा related to हमारी skincare के हिसाब से बहुत अच्छा topic है, जिसको आज हम बात करेंगे, discuss करेंगे, और जिसके benefits बताएंगे, तो आज के हमारे दो products हैं, इनके बारे में हम बात करने वाले हैं, तो जो हमारे basically दोनों ही product, skin से related product है, सबसे पहला है हमारा रक्त शोदक, so रक्त से ही पदा चल रहा है, मतलब blood, शोदक मतलब खतम, जो problem है, उसको खतम कर देना, stop कर देना, so that is रक्त शोदक, so रक्त शोदक के इस्तमाल को जो है, अग हम बहुत सारे अपने जो blood में आ रहे toxin particles हैं, उनको कही ना कहीं पे clear out कर जाते हैं, या कहीं ना कहीं पे हम उन्हे clean out करते हैं, तो रक्त शोदक जो हमारा basically जिस formulation से बनाया, जो उसकी composition है, पहले वो समझ लेते हैं, तो इसमें basically चिरत्ता है, कुत्की है, अनंतमूल है, मिज रिष्ठा है, गाजवन है और नीम है, और ये सारे के सारे ingredients हमारे Indian herbs से, हमारे जो Indian जड़ी बूटियां जो बहुत सालों से हमारे Ayurveda में बताया गया है, तो उन सब चीजों की knowledge रखते हुए, इस product की जो preparation है, इस product का जो motive है, वो यही है, कि आप सब तक जो है, ये एक best product दि जाए, कि जिससे आप इसका इस्तमाल बहुत अच्छे तरीके से कर सकें, और खुद तो फायदा ले ही ले, बलकि especially young age group के लोग, जिनको बहुत जादा skin पे problems रहती हैं, या फिर 45 और 50 age group की females जहाँ पर की hormones की changes होने के कारण, बहुत सारे skin issues आते हैं, तो उन सब चीजों को better क का इस्तमाल कर सकते हैं, सो इसमें चिरता जो डाला गया है, ये एक तरीके का medicinal property containing product है, जो आपकी फूल देख सकते हैं, हलके से गुलाबी रंग के, बैंगनी रंग के जो हैं, स्वारी गुलाबी नहीं, बैंगनी रंग के जो हैं, फूल इसके रहते हैं, वाइट और उसमें और ये जो basically herb है, इसका purpose ही यही है, blood की cleansing करना, especially जहां पर की malaria वाला fever हो जाए, तो रक्त शोदक से हम पहले ही समझ जाते हैं, blood purification, तो बुखार के time पे जिस समय हमें fever आ गया है, बुखार हो गया है, temperature आ रहा है, बढ़ रहा है बहुत जादा, तो उस condition में जो है, और especially जब malaria, अब ये जो season चल रहा था, इसमें जादा क्या था, डेंगू, malaria, typhoid, ऐसी problems बहुत जादा हम regular देख रहे थे, viral fever हो गया, बहुत common चल रहा है, ये season थोड़ा change हो रहा है, और ये changing season के duration में जो है, ये problems आनी, बहुत ही natural है, कि हमें ऐसी problems जो हैं, वो face करनी पढ़ कि उसके साथ हमें कोई और major problem ना हो, तो fever एक symptom है, एक तरीका है, बोड़ी को ये बताने का, कि अंदर कुछ दिक्कत है, लेकिन immune system अच्छे से काम कर रहा है, तो आप इसका कुछ न कुछ जो है, वो, इलाज कराईए, जिसमें की सबसे बेस्ट, इलाज के अगर मैं बात तो definitely रक्त शोदक को हम use करेंगे, malaria fever में, jaundice जहां पर पीलिया जिसी दिककत जो है, वो आनी शुरू हो गई है, उसको हम use करेंगे, ये liver में आ रहे, toxins को पकड़ के, club करके, और उनको liver cleansing में भी मदद करता है, मतलब liver की साफसफाई का जो process है, उसमें भी ये helpful कही ना कहीं प बारी ये चिस समझा चुकि हूँ, Ayurveda में जो center point है, वो है liver, क्योंकि liver एक तरीके से आप समझ लीजे, गाड़ी का वो engine है, कि अगर उसमें थोड़ा भी कच्रा आया, तो गाड़ी की या तो average कम होगी, मतलब हमारी life और हमारा वो phase जो है, उसमें problem आएगी, या फिर वो चल बार बार परिशानी करके, तो मतलब बार बार बिमारी आ रही है, तो अगर हमें इसी broad spectrum में रखें, तो जब तक हम वो engine को clean नहीं कराते, तब तक क्या है, बार बार वो कच्रा जमा हो जाता है, और आप सब जानते हैं, जितने लोग भी bike चलाते हैं, scooter चलाते हैं, तो कुछ जो दिन रात काम करके भी अपने आपको survive करते हैं हम लोग, तो definitely सबसे पहले हमें जो है वो अपनी body के लिए काम करना ज़रूरी है, और उसमें सबसे important part है liver, जिस पे काम करना बहुत ज़रूरी है, अगर liver अच्छे से रहेगा, पाचन शक्ती बढ़िया, मतलब liver बढ़िया और अगर liver में गड़बर, सारी बिमारियां आने शुरू, शुगर, BP, thyroid, क्योंकि हर चीज को खाना पचाने से लेके सारे हार्मोन्स तक जो दवाईयां और स्प्रे के साथ खाना हमारे पास आ रहे हैं, उस भोजन में से वो स्प्रे के टॉक्संस को reduce करने का भी जो process है, वो हमारा liver करता है, और हमारा रख्त शोदक हमारे liver को clean out करने के लिए, especially जिन लोगों को blood related problems रहें, जिन लोगों को एकने issues बहुत जादा रहते हैं, face पे बहुत दाग धब्बे से हो जाते हैं, especially youngsters चहां पर जादा जरूरी होता है, तो वहाँ पर आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं, बाखी fever आ रहा है, जाड़ा चड़के बुखार लग रहा है, तो हर उस जगा के ऊपर हम इस product का इस्तमाल कर सकते हैं, और इसका जो active component है, वो basically हमारे जो wound, मतलब कोई भी तरीके का हमारे injury हुई, और हमने उस पे दवाई लगाई, और दवाई लगाने के बाद हम चाहते हैं कि थोड़ा जल्दी ही हो, तो क्या करेगा, वो particular area में हमारी skin को stimulate करेगा, ताकि उसके cell अच्छे से multiply करके उ जो भी घाओ आपके हाथ पे हुआ, पैर पे हुआ या जहां भी body में हो रहा है, तो यह उसको clean out करने के लिए बहुत benefited रहता है, देखें, अगर हम Ayurveda के हिसाब से चलें, तो आहमला बहीडा जो है, यह बहुत important product है, और वैसे ही liver एक बहुत important organ है, जिसकी मदद से हम यह सार cleansing process कर सकते हैं, body का cleansing process एक तो lungs के through हो रहा है, तो lungs क्या cleansing कर रही है, हवा, हमने oxygen लिया, carbon dioxide छोड़ दिया, वो carbon dioxide clean होके वापिस oxygen हमारे पास आया, तो यह सारा procedure जो है, वो हम अपने environment के through करते रहते हैं, तो definitely environment को भी साफसुतरा रखना चाहिए, तो यह first cleansing का point है, second हमारा cleansing point है, हमारी kidneys, कि हमें urine आया, और हमने सारा वो जो toxin था urine के through, body से clean होके बाहर चला गया, then हम stool pass करते हैं, regular pain साफ होता है, तो वो एक और हमारा cleansing का process है and then आता है हमारा liver, क्योंकि यह सब चीजे, urine का formation होना, हमारा stool का formation होना, यह सब का process जो है, वो liver के ओपर depend करता है, liver अच्छ से काम कर रहा है, तो internal system अच्छ से चलता है, तो इसलिए रक्त शोदक हमारे उन areas पे काम करता है, जहांपर कि ठीक है, liver tonic हमें लेना है, ऐसा नहीं ह कि हम सिर्फ रक्षोदक ले लेंगे, और liver tonic नहीं रहेंगे, तो नहीं चलेगा, दोनों का combination ज़रूरी है, और specially जहांपर की jaundice आ रहा है, हलका सा jaundice आपको दिखना शुरू गया, देखे, पीलिया को ना उतना मत बढ़ाईए, क्योंकि पीलिया अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो brain पे impact करता है, तो better है कि जब वो थोड़ा-थोड़ा बढ़ना शुरू हुआ, उसको वही पर आप control करना शुरू कर सकते हैं, यह promote करता है, regeneration of skin cells, stimulate करता है wound healing को, और इस तरीके से हमारे लिए benefited रहता है, तैन इसमें magistha डाला गया है, यह भी एक तरीके की तरह रहता है, थोड़ा-थोड़ा ऐसा लगता है, जैसे छोटी-छोटी लकणियां, कांटेदार टाइप रहती हैं, उतना कांटाय वाला नहीं है, बत हाँ थोड़ा जो इसका श्रब है, वो उसी सबसे रहता है, तो यह हमारे पेट में हो रहे कीडे, बच्चों को जैस हैं, वाश्रूम कॉमन यूज करते हैं, तो एक बच्चे को प्रॉबलम है, तो वहां से दूसरे बच्चे को भी इशु आता है, हैंड वाश नहीं हुआ, सैनिटाइज अच्छ से नहीं किया, साफ सफाई का ध्यान उतना ज़्याद अच्छ से नहीं रखा गया, बच्चे स स्कूल्स में जाके, खाना नीचे गिर गया, उठाके खा लिया, तो ये सब चीजों के कारण क्या होता है, कहीं ना कहीं, इंसेक्ट, कीडे जो हैं, वो हमारे खाने के थुरू, या हमारे पानी के थुरू, हमारे पेट में एंटर कर जाते हैं, और फिर वो बच्चे को कभी पेट में दर्द हो रहा है, कभी लूस मोशन हो रहा है, समझ में नहीं आ खा रहा है, तो बहुत जादा खाई जा रहा है, उस अब चीज़े कंट्रोल नहीं हो रही है, तो वहाँ पर हम बच्चे का जो है, वो स्टूल एग्जामेनेशन कराते हैं, जस्टू चेक आउट, क इंटस्टाइन में जो है, वो कीडे तो नहीं है, और कीणों को ठीक करने के लिए हम रख्ट शोदक का इस्तवाल कर सकते हैं, जैसे बहुत सारे स्किन की प्रॉब्लम्स, एकने हो गया, पिग्मेंटेशन हो गया, जैसे कई फीमेल्स को हम ब्राइटनिंग क्रीम या फिर हम पिग्मेंटेशन क्रीम्स जो हैं, वो एडवाइस करते हैं, एंटी रिंगल क्रीम्स आप एडवाइस करते हैं, तो वहाँ पर उसके साथ आपको रख्ट शोदक और अलोवीरा का जूस, तो अलोवीरा का जूस सुभे आपने जैसे एक अपना रूटीन में बना लें के सु पर उटना है, थोड़ा सा वो डालना है और उसको पी लेना है, उसके बाद फिर अपना नाश्ता वगेरा किया, उसके साथ रख्ट शोदक जो है, उसको भी आपने जो है वो कंजूम कर लेना है, थोड़ा पानी से स्टार्टिंग में डाली उट करके दीजे, अगर और दीरे-दीरे लगे कि हाँ, तो आप उसका कुवांटिटी इंप्रूफ कर सकते हैं, तो ऑल्मन।स्टाइम ट्राइंक के मैं जैसे आपकी जो कूरीज होती हैं बाद में, तो उनको मैं यहीं पे रेपलाई कर दूँँ, तो इस तरीके से जो है बोढोर डेफिनिली ये में हो रहे हैं कीडों को और infections को जो है वो control करना शुरू करता है हमारे skin को purify करता है और skin की pigmentation को reduce करता है क्योंकि खुन की सफाई होती जा रही है अगर हम रक्त शोदक को use करते हैं and जन भी females के face पे patches ने सभी जा नहीं रही है बार बार हो रही है या बहुत जादा डाग बढ़ती जा रही है तो वो अपनी skin care product के साथ रक्त शोदक का इस्तमाल जरूर करेंगे बैन आता है हमारा कुटकी इसमें कुटकी डाली गई है ये ये वी एक छोटी सी shrub type होता है छोटी छोटी डड़िया है जिसे पेड़ की हम कह सकते है टाहनिया जिसे हम कहते है छोटी छोटी रहती है तो ये basically क्या करता है ये भी fever में जैसे किसी भी तरीके का आपको मतलब fever हो रहा है जर हो रहा है या हम कहते हैं कि बुखार चरड़ा है तो temperature बढ़ गया है body का तो उन सारी condition में जो है वो रक्त शोदक्का पे इस्तमाल करेंगे प्लस इसको आप जो है वो body के उपर हो रहे skin के issues जहां पूरी skin आपकी whitening start होगी है जिसको हम विटल को कहते हैं तो आप वहाँ पर भी इसका इस्तमाल जो है वो कर सकते हैं इसको हम फुलवेरी हिंदी लैंग्वेज में हम इसको फुलवेरी भी कहते हैं तो फुलवेरी अगर शरीट पे फैनल ने लग गई है तो हम जानते हैं कि इसका कोई इलाज नहीं है तो वहाँ पर जो है वो हम रक्त शोदक का इस्तमाल जो है वो definitely करेंगे और वो हमें जो है वो benefit प्रोवाइड करेगा अगर आपको gallstones हो रहे हैं मतलब बहुत सारी females होती है तो क्या होता है basically gallstones भी क्यों हो है क्योंकि liver की metabolism अच्छ से नहीं चल रही जो चर्वी हम diet में ले रहे हैं वो अच्छी quality की नहीं है हाना oil हमारा अच्छा नहीं है या बार-बार तल-तल के उसी oil का खाना हम खा रहे हैं तो वो toxicity cause करना शुरू कर देता है जिसके कारण क्यों होता है कि धीरे-धीरे fat की metabolism disturb होती है और अगर fat की metabolism disturb होगी तो क्या होगा उस condition में उसी fat के stone formation होने लग जाती है और ये stone formation जो है वो क्या करता है basically कि हमारे पित्ते में पत्री आने लग जाती है अब ये पित्ते की पत्री जो है उसकी problem क्या है कि ये anti-gravity के हिसाब से पढ़ी है normally kidneys हमारी इस तरीके से present है तो इसलिए अगर इसमें stone है तो वो easily urine के through निकल सकता है बट जो हमारा gallbladder है पित्ता है वो इस तरीके से पढ़ा है एक चोटा सा pouch है और उसके अंदर जाके सारा stone जो है वो accumulate हो जाता है और जो push करके उसको बाहर भी नहीं फेंक सकता है जिसके कारण प्रॉब्लम आती है तो अगर हलकी सी भी debris आपको दिखने लग रही है कि आपके जो है वो reports में gallbladder आपने ultrasound कराया और उसमें gallbladder में stone कहरें कि अभी बहुत छोटे size का है तो वो छोटे size को घोडने में definitely यह फायदा करता है अब वहाँ पर बहुत सारा हो गया कि gallbladder का इतना size और इतना भर गया वहाँ पर अंदर सारा तो definitely उस case में आप बहुत लेट हो चुके हैं और जैसे मैं हमेशा समझाती हूँ बिमारी जब यहाँ है तो control कर लीजे जब यहाँ पहुंच गई तो it is difficult to control तो वो जो process है न उसको आपने आज दी cover करना है कि अगर थोड़ी बहुत भी problem है immediately देखिए immediately समझे और उसी वक्त आप उसका treatment करवाईए और कि RS group की दरब से इतने effort होते हैं हफते में तीन दिन हम class लेते हैं इसलिए ली जाती है education कराई जाती है आप लोगों को समझाया जाता है पढ़ाया जाता है अगर आपकी कोई queries हैं तो वो भी हम session के बाद लेते हैं और उसका motive यही है कि आप सब उन सब products के benefit कही ना कहीं पे avail कर सकें खुद भी अपने ask pros में सब को बता सकें plus क्योंकि जब आप जानते हैं कि अगर gallstones होंगे तो मन में चलाएगा उल्टी जैसा लगेगा हना हिचकी लगेगी ऐसी दिक्कतें जो हैं वो आने लग जाती हैं और अगर वैसे भी किसी को gallstones नहीं भी हैं लेकिन मन में चला रहा है उल्टी जैसा लग रहा है बार बार जो है वो हिचकी लग रही और बंद नहीं हो रही तो वहाँ पर रख्त शोदक काप इस्तमाल कर सकते हैं और जिन लोगों को बहुत जादा आदत होती है ड्रिंक करने की बहुत ड्रिंक पीते हैं बहुत जादा जो है वो अलकॉहल का नहीं है और वहाँ पर भी ये रिवाइवल का प्रोसेस देता है कि अगर आपने उसको बंद कर दिया और तो धीरे धीरे जैसे आप उसको बंद करेंगे जैसे मेडिसन की तरह और यहां से रख्त शोदक की quantity थोड़ी थोड़ी बढ़ानी शुरू करेंगे so that कि कि जो लिवर के अंदर toxicity है उसको हम निकाल सकें खतम कर सकें then अगर लिवर में मानते हैं कि अगर लिवर अच्छे से काम नहीं कर रहा तो श्रीर का जो है वो system बहुत कमजोर हो और बहुत सारे लोगों को नाक में से गर्मी के कारण जिसको हम कहते हैं कि nose bleed भी common हो जाता है कि नाक में से खुन बहने लग जया because internally कहीना कहीन पे जो है वो कोई artery या कोई major vessel जो है वो कहीना कहीन पे कट हुई जिसके कारण जो है नाक में से खुन आने लग जाता है और उसकी रोगधाम के लिए कैसी problems और बहुत frequently नकसीर फुगती है बहुत लोग हमें ये बात बोलते हैं कि नकसीर बहुत जादा फुगती है तो वहाँ पर आप रख रख शोदक का इस्तमाल कर सकते हैं 100% ये बहुत फाइदा करेगा until unless कि आप साथ में कोई भी blood thinner मत ले रहे हो कि डॉक्तर ने आपको ऐसी गुली नहीं दी कि जो खुन पतला करने वाली दवाई होती है अगर आप वो ले रहे हैं तो definitely उसमें फिर आपको counter-indicated है कि आप इसको as it is नहीं इस्तमाल करेंगे without हमारी advice उसके लिए आप सारे अपने blood test की reports वगरा जो हैं वो हमें share कर सकते हैं so body के ओपर एक cooling effect soothing effect जो है वो हमारे payt के system के ओपर ये provide करता है definitely बच्चों के digestion में जहां थोड़ी दिक्कत लग रही है तो मैंने कहा कि थोड़ा पानी लेके उसमें थोड़ा इसको dilute करके डाल लिजे आदा चमच और थोड़ा उसको mix करके बच्चे को भी आप दे सकते हैं जिसके कारण उसके पेट में हो रही गड़बड को जो है वो कहीना कहीं पे हम settle करेंगे तो blood से हाट बंद हो गया तो वो हाट एकदम से बंद नहीं हुआ बड़ी का वो system जो है वो एकदम से इस तरीके से convert हुआ acidic atmosphere इस तरीके से बना कि बड़ी का सारा pH balanced disturb होने लग गया जिसके कारण हमारा सारा internal system disturb हो जाता है तो blood purification में ये बहुत helpful और urine proper cleansing होती रहे क्योंकि जब हम रक्षोदक ले रहे हैं तो किसले ले रहे हैं cleansing ना, खुन की cleansing हो गई urine की cleansing हो गई liver की cleansing हो गई तो definitely वहाँ पर जो है ये बहुत ही benefit effect देता है plus बहुत सारे लोगों को microbial infections जैसे कि हमने बहुत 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 डिसकास किया कि females को जैसे licoria वगेरा की दिक्कत जो है वो बहुत जादा रहती है ठीक है आप अपना आप कहेंगे कि हम intimate wash भी यूस कर रहे हैं हम जो है वो अपना personal hygiene भी अच्छा रख रहे हैं हम sun में अपने कपड़ों को भी सुखा रहे हैं दूप में डालके कपड़े भी सुखा रहे हैं विट still जो है वो कही ना कही पे problem जो है वो infection बार बार हो रहा है तो वहाँ पर आप जो है वो रख तशो तक का इस्तमाल कर सकते हैं अगर fever आ रहा है क्योंकि जब भी urine में बहुत ज़ादा infection बढ़ जाती है तो उस condition में जो है वो urine में भी issues आने लग जाते हैं तो definitely microbial impact जो है bacteria microbes जो है वो सबढ़ने की कारण दिक्कत और परशानी भी बढ़ जाती है इसमें अनंत मूल है चोकि लेप्रोसी के लिए use होता है जिसको हम कुष्ट रोग कहते हैं तो basically कुष्ट रोग में क्या होता है कि हमारे जो हाथ पैर के उंगलियां रहती हैं ये धीरे धीरे गलने लग जाती हैं और ये body का immune system कही ना कहीं कमजोर पर रहता है आप जो है वो immunopower या immunodrops का इस्तमाल करके जो है या cow cholesterol का इस्तमाल करके जो है वो आप इसका usage जो है वो कर सकते हैं definitely आपके ऐसे patients के लिए जो है जिनको दिक्कत रहती है आपने देखाओगा हाथों पर लोग फिर ऐसे पट्टी बान के रखते हैं क्या होते है कि वो हाथ एक दम से गन्ने लग जाते हैं पैर की अंगुठे जो है या उंगलिया जो है वो गन्ने लग जाती है तो उन सब चीजों के लिए कहीं ना कहीं पर जो है वो रखत शोदक बहुत अच्छा एक प्रड़क्ट है तो इसमें तो इतना सारा इंपक्ट इतनी अच्छी जड़ी बूर्ट है कुटिया डाली जई है कि वो प्रॉपर हमारे अंदर से क्लेंजिंग करती है तो ऐसा आप कर सकते हैं कि महीने में जो है वो दो से चार बार डिपेंडिंग अपॉन बच्चे की उमर के इतनी है तो आप बच्चों को दे दीजे तांकि उनका एक बड़ी डिप क्लेंजिंग प्रॉसेस हो जाए पेट में अगर कोई थोड़ा बहुत वाँ गुसा हुए है कोई कीडे डले हुए है तो वो सारी चीजें जो है वो कहीं न कहीं पे यहां से रिमूव हो जाएंगी और जब वो निकलेंगी तो डेफिनेटली बच्चे की ग्रोथ अच कारण है कि पाचन शिक्ती अच्छी नहीं चल रही लिवर काम अच्छे से नहीं कर रहा लिवर उन टॉक्सिंस को निकाल नहीं पा रहा है जिसके कारण जो है वो बच्चे को प्रॉब्लम आती है क्योंकि यह वाद पित कफ को प्रॉपर तरीके से बैलन्स करता है पूरा ब जो बॉड़ी है वो बेसिकली बॉड़ी है ऐसी तो उन कंडिशन को रिडियूस करने के लिए जो है वह आप अननतमुल का इस्तामाल जो है वह आप कर सकते हैं बैन नीम डेफिनेटली नीम की पत्यां और नीम जैसी दवाई मुझे मतला हम कह सकते हैं अगर हम इसको कंसिडर क करें लेकिन मेरे हिसाब से तो यह सुपर फूड है कि जो सोटी से शोटी प्रॉब्लम को लेके बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम तक हमारी बॉड़ी में क्लीन अप कर देता है लेकिन अगर आप बच्चों को ब्लट प्योरिफिकेशन के लिए दे रहे हैं तो थोड़ा सा उनकी डाइट में अच्छे वाला फैट बढ़ा दीजे ताकि इंटर्नली जो है वो किसी भी तरीके से इशूस दाएं क्लेंजिंग प्रॉपर हो जाए और आपको बेनेफिट होगा ही होगा उन सारी चीज़ों के उपर और क्लेंजिंग प्रॉसेस जो है जो नीम कर रही है आप इसकी पतियों को आपने घर में जो स्टोर किया हुआ आपने कोई डाल चावल या कुछ भी ऐसी चीज़े रखे हैं आप उसमें वो पतियां डाल के रख दीजे उस जगा पे बिल्कुल कीडा नहीं लगता है वैसे ही आप समझे कि अगर उसका वो पूरा असर हमारी ब बैक्टिरिया जो है वो हमारे को प्रॉब्लम कर सकता है तो डेफिनेटली आप गुड़ फाट इसके साथ बढ़ाएंगे जो कि मैं पहले भी बता रही थी कि जैसे कि घर का निकला हुआ आदा चमबच बटर आप ले सकते हैं बढ़ हां उमर जादा है और कोरिस्ट्रोल प जिन लोगों को हाट इशू रहते हैं तो ओलिव और वगेरा हो गया कोकोनेट ओल हो गया उसका इस्तमाल आप कर सकते हैं चमबच दे सकते हैं घी दे सकते हैं अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो सो डाट कि के जूस का काम करने की इंपाक्ट है या शमता है वो और बेटर ह हो और उससे और क्लेंजिंग हो बाडी के अंदर क्योंकि कोकोनेट ओल वगेरा जो यह सब चीजें वो और क्लेंजिंग प्रॉवाइड करती है और जब नीम टॉक्सिंस को निकाल रहा है तो बाडी से उसको बाहर निकालने के लिए भी कुछ सब्स्टेंस हमें रेक्वाइ लोगों को पापिस से बताते हूं जिन भी लोगों को मलेरिया जॉन्डिस जैसे बुखार हो रहे हैं जिनको भी पेट से संबंदिद डाजेशन में इशूज रहते हैं कुछ भी खाते हैं शरीर बहुत जादा फूल जाता है लिवर अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो वहा लिप्रॉसी प्रॉब्लम जो है वो पिशिंट को आती है कुछ ट्रोग जिसको हम कहते हैं ऐसी प्रॉब्लम को क्लेर आउट करने के लिए जो है वो रख्त शोदक बहुत ही भैतरीन प्रड़क्ट है और डेफिनेटली स्किन क्लिंजिंग के लिए बालों में डांडर फाना बहुत जादा डांडर बन रहा है आपने शांपू तो एप्लाई किया एक्स्टर्नली बट इंटर्नली भी तो आपको वो क्लेंजिंग प्रॉसेस रिक्वाइड है तो इंटर्नल क्लेंजिंग प्रॉसेस के लिए जो है वो आप डेफिनेटली रक्षो तक का इस्तमाल कर सकता है और जैसे मैंने कहा कि बच्चों को तो आप मतला एक महीना साल का ये आज फल स्पेशली है थोड़े थंडे दिन है तो इन दिनों में आप ये कर सकते हैं कि थोड़ा सा आपने दे दिया या जब एक्स्रीमली समर सीजन है ज उसे थोड़ा टाली उट करके दे दीजे सो दाट के कि एक बड़ी क्लेंजिंग हो जाए डेफिनेटली बच्चे के उमर पांच से आठ साल से उपर ही होनी चाहिए स्टिल उससे छोठा बच्चा है और देने की नौबत लगती है तो आप हमारे से पूछ सकते हैं देन हमार को देखो ऐलोवीरा क्या है अभी हम नीम के बेनेफिट पढ़ रहे थे और जैसे की आमला तो हमेशा हर प्रड़क्त में रहता ही है वैसे ही स्किन केर के प्रड़क्त में ऐलोवीरा जो है वो हमेशा ही प्रेजंट होता है और डेफिनेटली यह कूलिंग सूधिंग इंपक हमारे स्किन को देता है नीम इसमें डाली गई है जिसका परपस है डीप क्लेंजिंग और बैक्टेरियल को रिमोव करना तो यह जो हर्मल फॉमिलेशन है इससे पिंपल एकने डीप क्लेंजिंग होता है पोर्स जो है उनकी सफाई अच्छे से हो जाती है ऐलोवीरा फेस वा करता है तो वहां पर जाके वह जमा हो जाती है मिटी धूल गटा सारह दिन हम काम करते है कितना स्टीम होता है तो वह सारी चेज़ें जाकर कही कहीं लाकेज काुस करएं सो उन सब चीजों को क्लीन करने के लिए हम जो है वो एलो नीम face wash का इस्तमाल करेंगे and definitely वो हमें फायदा करेगा then हमारा आता है कि skim की जो है हम कह सकते हैं कि glow के लिए उसको clean करने के लिए जो है वो aloe vera में डाला गया है और aloe vera एक जैसे आजकल थोड़ा season कैसा है थोड़ा dry season चल रहा है अब नीम से अगर थोड़ी dryness आ रही है तो aloe vera moisture content को बढ़ा रहा है तो that's why ये दोनों product आपने आपमे एक दूसरे को compliment कर रहे हैं जिसके कारण जो जब आप इसको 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 इस्तमाल करते हैं तो deep cleansing तो होई गई but soothing impact के लिए वहाँ पर नीम के current deep cleansing हो गया और soothing impact के लिए aloe vera जो है उसका use यहाँ पर किया गया है dark spots हो जाते हैं face के उपर तो वो लोग भी जो है वो aloe neem face wash का इस्तमाल कर सकते हैं then antibacterial antifungal है क्योंकि नीम डली होई है और नीम को तो हम सब जानते हैं कि नीम जो है उसका benefit यही है कि यह bacteria fungus इन सब चीजों को जो है वो clean out करता है neem oil का जो इसमें importance है वो यही है कि bacteria face प्यारे acne boils जिनमें की pus वगेरा भर जाती है या बहुत जादा deep हो जाते हैं और जिसके कारण जो है वो skin पे rash इतना जादा आता है कि वो ऐसे लगता है कि छुटे-छुटे से धब्बे से बनने शुरू हो गए है और pigmentation बहुत डीप हो जाती है क्योंकि skin जो है देखिए skin बहुत soft होती है body के comparatively इसलिए हम face wash अलग और body wash अलग रखते हैं उसका कारण है कि हम जो soaps use कर रहे हैं तो उन सब चीजों से body तो ठीक है कोई problem नहीं है but face का जो skin tone है वो body के comparatively थोड़ा जादा soft होता है और जादा supple होता है तो उसका moisture बचाने के लिए जो है वो yellow name face wash का आप इस्तमाल करेंगे और यह definitely बहुत जादा benefit करेगा हर तरीके की skin type को जो है यह benefit करेगा and definitely यह अगर आप यह दोनों ही product इस्तमाल करते हैं रक्षोदक हो गया यह yellow name wash हमारा हो गया यह दोनों ही product का जब आप इस्तमाल करते हैं तो ऐसी दिखने वाली skin आपकी नहीं होगी आपकी सुंदर और बहतरीन skin जो है वो दिखने के लिए आपको मिलेगी और psoriasis हो गया या bacterial infections हो गया उन सारी चीज़ों को भी आप कहीं न कहीं पे खतम कर पाएंगे so thank you thank you for the session अब आपकी कोई भी queries हैं तो आप एक एक करके हमसे पूच सकते हैं तो we are there to help you out so Aman के नाम से है प्लीज अमन जी आप अपने अपको unmute करके आप अपने queries पूच सकते हैं जी प्लीज जी मैम रादे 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 जी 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 मैम आप जो रक्स सोदत के बारे में बता रहे थे तो दोरानी का बच्चा है उसको अभी जैसे पेट में आतों में गाट थी और उसकी ऑपरेशन होई है और डोक्टर ने बताया जी उसको मते की थोरी से लीवर की सिकाहिद बताई है तो इसके लिए क्या रक्स सोदत में या लीवर की एर देना है देखे बच्चे की एज कितनी है तीन साल का है मैं बच्चा बच्चा भी तीन साल का है और अभी आप बता रहे हैं कि कितना टाइम पहले उपरेट कराया है उन्होंने अभी पंद्रवीच दिन हुआ है 15-20 दि तिर आप अभी at least एक महीना रुकने के बाद जो है वो जैसे क्योंकि बच्चा तीन साल का है तो मैं बोलूँगी आठ से दस ड्रॉप जो है वो थोड़े पानी में डालके वो बच्चे को अब दिन में एक बारी जो है वो स्टार्ट करिए डिफिनेटली उससे अराम आएगा बठाँ इमीजेटली क्योंकि अभी ऑपरेट हुआ है तो मैं नहीं रिकमेंड करूँगी क्योंकि बच्चे के हिसाब से आप 15-20 दिन रुक के फिर स्टार्ट कर सकते हैं और उसमें जैसे मैंने बताया 8-10 ड्रॉप क्योंकि अभी बच्चे की उमर कम है वजन कम है तो उसक का बच्चा है इतना कुवजन होगा तो क्वांटिटी कम से हम स्टार्ट करेंगे तीरे तीरे अच्छा उसके इंपक्ट अच्छा रहे हैं तो फिर हम दोस थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं ठीक है जैसे कि रक्षोद देना है या लिवर केर देना है नहीं देखिए गांठ पेट में है तो डेफिनेटली वहाँ पर आप रख्षोदक दीजे क्योंकि रिकवरी भी तो करवानी है और इसका जो इंपक्ट है वो रिकवरी के साथ-साथ है सारे सिस्टम के ऊपर तो डेफिनेटली आप जो है वह लिवर टॉनिक के कमपारिटिव ली रख्षोदक दे स तो आज के लिए इतना ही एवरिवान जितने लोग आज रह गए है और नेक्ट शेल में टाइम से जुड़ियेगा और समझियेगा कैसे हम आगे बढ़ सकते हैं अपनी हेल्थ को लेगा तो थैंक इसो मुझ मैं मैं थैंक इसो मुझ के आरेस और जेकर थैंक जेकर थैंक इसो झाल